शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। हाल ही में दसवीं परीक्षा बोर्ड के परिणाम आए, जिसमें क्रीड़ा चौक निवासी अधिश्री अमेय एदलाबादकर इस छात्रा ने दसवीं बोर्ड परीक्षा में 500 में से 490 अंक हासिल करते हुए अट्ठानवे प्रतिशत पाकर अव्वल अंकों से मेरिट आई है। पढ़ाई करने का तरीका अच्छा, योगदान और कड़ी मेहनत आदि बातों से मेरिट आई अधिश्री एदलाबादकर nagpur नगरी का नाम रोशन किया है। पेश है हमारे संवाददाता संजय मिरेन की रिपोर्ट। हाल ही में दसवीं परीक्षा के परिणाम घोषित हुए, जिसमें इस बार भी राज्य के साथ शहर की लड़कियों ने बाजी मारी। वैसे भी लड़कों की तुलना में लड़कियां पढ़ाई में काफी तेज होती है। Maharashtra state board of secondary and higher secondary education दसवीं की परीक्षा में पहले दिन से ही पूरी प्रामाणिकता के साथ पढ़ाई करने वाली और दसवीं परीक्षा में 500 में से 490 अव्वल अंक हासिल करते हुए मेरिट आई। यह है अधिश्री अमेय एदलाबादकर, जिसे अट्ठानवे परसेंट मिले हैं। मेरिट आई अधिश्री प्रतिदिन 6 से 10 बजे तक यानी रोजाना 4 घंटे पढ़ाई करती थी। स्कूल में अध्यापक द्वारा जो पढ़ाया जाता था उसे घर में आने के बाद रेगुलर रिवीजन करती थी। अधिश्री को यदि किसी विषय को लेकर समस्या आने पर अधिश्री के पिता अमेय एदलाबादकर अच्छा मार्गदर्शन पढ़ाई के दौरान किया करते थे। अधिश्री के माता-पिता वेल क्वालिफाइड होने से अधिश्री को अच्छा मार्गदर्शन मिला। मेरिट स्टूडेंट अधिश्री के घर का वातावरण शिक्षा से परिपूर्ण है। अधिश्री के पिता अमेय एदलाबादकर भी शहर के एक स्कूल में टीचर है। अट्ठानवे प्रतिशत पाने वाली अधिश्री मेरिट आते ही घर के बड़े बुजुर्गों ने उसका अभिनंदन मिठाई खिलाकर किया और उसे फूलों का गुलदस्ता देकर उसका सम्मान भी किया। अधिश्री को किताबें पढ़ने की हॉबी है, साथ ही संगीत सुनना उसे बहुत अच्छा लगता है। मेरिट आई अधिश्री भविष्य में सीए बनना चाहती है और फॉरेन भाषा भी सीखना चाहती है। जीवन में यदि तरक्की करना हो तो ईमानदारी, कड़ी मेहनत, लगाव और कुछ अच्छा करने की चाहत तथा नियोजन काफी जरूरी है। ऐसी जानकारी दसवीं परीक्षा में मेरिट आई अधिश्री अमेय एदलाबादकर ने दी है। अधिश्री को INBCN NEWS परिवार की ओर से और दर्शक की तरफ से बहुत-बहुत शुभकामनाएं।
हाल ही में nagpur के दसवीं बोर्ड के परिणाम घोषित हुए, जिसके चलते इस बार भी लड़कियों ने टॉप किया है। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं nagpur शहर के अधिकांश स्कूलों की, जहां पे छात्राओं ने परचम, जीत का परचम लहराया है और अच्छे अव्वल अंक प्राप्त करके अपने स्कूल का, अपने परिवार का और अपने समाज का नाम रोशन किया है। ऐसी ही एक पर्सनैलिटी हमारे साथ में है जो कि मेरिट आई हुई है, जिसे 98% मिला है, यानी 500 में से 490 मार्क्स उसे मिले हैं और बोर्ड की परीक्षा में 10वीं की exam में वे टॉपर यानी मेरिट आई हुई है। ऐसी अधिश्री एदलाबादकर हमारे साथ में है, उनसे हम बात करेंगे। अधिश्री, आप ये बताइए कि, कि सबसे पहले ये बताइए कि कैसा महसूस कर रही हो?
बहुत खुशी हो रही है, बहुत।
अ, किस प्रकार की आप पढ़ाई करती थी, क्या प्लानिंग रहता था आपका?
मैंने अ, मतलब ज़्यादा पढ़ाई नहीं की, पर जितनी पढ़ाई की वो बहुत अच्छे से की। रोज़ चार घंटे सिर्फ पढ़ाई की मैंने, पर बहुत अच्छे से जो सारे वीक सब्जेक्ट्स है उसको मैंने पक्का कर दिया और मुझे अच्छे मार्क्स मिले।
अ, क्या, जैसे कि आपने कहा कि जो 4 घंटे जो आप पढ़ाई करती थी, तो क्या समय क्या होता था?
छः से दस सुबह।
सुबह 6 से 10। अ, और एक बात मुझे ये बताइए कि क-, इस आपको इसकी इंस्पिरेशन यानी प्रेरणा कहाँ से मिली? आपको ऐसा क्यों लगा कि मैंने बहुत ज़्यादा पढ़ाई करना चाहिए?
मतलब मुझे अ, ऐसा लगा नहीं कि पढ़ाई करना चाहिए, पर अगर अपन ने स्कोर किया, आप इतने ज़्यादा मार्क्स मिले तो खुशी हमें ही होती है ना। आगे कुछ जाके अगर अचीव करना है तो टेंथ से हमें स्टार्ट करना पड़ेगा।
अधिश्री, अभी आपने जैसे 10वीं पास आउट कर लिया और आपको जो अच्छे अंक हासिल हुए, अब भविष्य में आप क्या करना चाहती हो? कि आपके, अ, व्हाट्स योर, uh, एम्बिशंस?
मैं भविष्य में चार्टर्ड अकाउंटेंट सीए बनना चाहती हूँ और साथ में मुझे फॉरेन लैंग्वेजेस भी सीखनी है।
आपने सीए क्यों चुना है? क्योंकि अन्य क्षेत्र में भी आप जा सकती हो।
मुझे मैथ्स बहुत अच्छा लगता है और सीए बहुत ही मतलब अलग है। आजकल सभी नीट दे रहे हैं, इंजीनियरिंग कर रहे हैं, तो सीए एक अलग क्षेत्र है और बहुत अच्छा है वो, ऐसा लगता है मुझे।
अ, मेरा आखिरी का सवाल ये है कि अक्सर ये देखा जाता है कि जो विद्यार्थी मित्र जो होते हैं पढ़ाई के नाम पे वे काफ़ी बोरिंग होते हैं, लेकिन आपको क-, जैसे स्कूल से कहा आपने कि घर के परिवार के लोगों से आपको जो सहयोग मिला है, अब तमाम INBCN के लाखों ऐसे छात्र छात्राएं हमारे जो दर्शक हैं आपको गौर से देख भी रहे, सुन भी रहे, उनके लिए क्या कहना चाहोगे, क्या मार्गदर्शन करना चाहोगे?
मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि अगर आपको भी इतने अच्छे परसेंट स्कोर करने हैं तो आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा और अच्छे प्लानिंग करनी पड़ेगी। और सिर्फ प्लानिंग करने से नहीं, आप जे आपने जो डिसाइड किया है वो अगर उस पर अगर आप वर्कआउट करते हो, अच्छी मेहनत करते हो तो आपको भी ज़रूर अच्छे परसेंट मिलेंगे।
बिल्कुल, तो आप थी मेरी स्टूडेंट अधिश्री एदलाबादकर, जिन्होंने बखूबी और बेबाकी के साथ बात करते हुए ये कहा कि शिक्षा काफ़ी महत्वपूर्ण है, अपने जीवन का एक अंग है, लेकिन पूरी तरह से उसका प्लानिंग करना चाहिए। कोई भी क्षेत्र हो, किसी भी क्षेत्र में हम अपने जीत का परचम यानी उस मुकाम तक हासिल कर सकते हैं, बशर्ते हमें पूरी शिद्दत के साथ, हार्ड वर्किंग के साथ, सिंसियर होते हुए हमें कामकाज करना चाहिए और प्लानिंग और कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी है। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए जिस तरह से इन्होंने कड़ी मेहनत की है, जिसका आज जीत का परचम उन्हें मिला है और इसका तोहफा भी उन्हें मेरिट स्टूडेंट यानी 500 में से 490 मार्क 98 परसेंट उनको मिले हैं, जिसके चलते शहर में खुशी का वातावरण है। इनके परिवार और काफ़ी स्कूल के सभी लोग इनका अभिनंदन कर रहे हैं और अधिश्री, हम भी INBCN की ओर से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं। आप पढ़े लिखे और बड़े हो, क्योंकि कहते हैं ना कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news nagpur.